हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम गणित का शीतकालीन अवकाश गृह कार्य पूरा हल करेंगे। तो चलिए गृह कार्य हल करते हैं। 28 दिसंबर 2020 सोमवार को पहला गतिविधि, नोवल कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति की छींक या खांसी से निकली छोटी बूंदों से फैलता है, इसलिए 6 फीट या 2 मीटर की सामाजिक दूरी बनाए रखने के निर्देश दिए गए हैं। यदि एक सड़क की लंबाई 50 मीटर है तो वहाँ कितने लोग एक कतार में खड़े हो सकते हैं? तो बच्चों इसका उत्तर लिखेंगे। तो इसे हम इस प्रकार हल करेंगे। सामाजिक दूरी बराबर 2 मीटर, सड़क की लंबाई बराबर 50 मीटर। अब एक कतार में खड़े हो सकते हैं बराबर 50 भाग 2, तो यहाँ आएगा बराबर 25 लोग। तो हमारा उत्तर हुआ 25 लोग। गतिविधि 2 करते हैं। उन दो गतिविधियों का नाम लिखें जिन्हें आप लॉकडाउन के दौरान अधिक समय दे सके, जो कि आप अन्यथा नहीं दे पा रहे थे। तो बच्चों यहाँ पर आपको कोई भी उन दो गतिविधियों के नाम लिखने हैं जिन्हें आप लॉकडाउन के दौरान अधिक समय दे सके, जो कि आप अन्यथा नहीं दे पा रहे थे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ। पहला, मैंने खूब किताबें पढ़ी, घर के सभी सदस्यों के साथ समय बिताया तथा घर के कामों में सभी की मदद की। दूसरा, मैंने योगासन सीखे। चलिए तीसरी गतिविधि करते हैं। लुप्त संख्या ज्ञात करें। बच्चों यहाँ पर आकृतियों के माध्यम से संख्याएं दी गई हैं, हमें लुप्त संख्या ज्ञात करनी है। आप यहाँ देख सकते हैं दो त्रिभुज बराबर चार, तो इसका मतलब हुआ कि एक त्रिभुज बराबर है दो के। आगे देखते हैं, एक त्रिभुज और एक वृत्त बराबर है पाँच के, तो यहाँ वृत्त बराबर हो जाएगा पाँच घटा दो बराबर तीन। अगला, एक वृत्त जमा एक आयत बराबर आठ, तो यहाँ आयत बराबर होगा आठ घटा तीन बराबर पाँच लिखेंगे। अगला, एक आयत जमा एक वर्ग बराबर नौ, तो वर्ग बराबर हो जाएगा नौ घटा पाँच बराबर चार। अब यहाँ अंत में लुप्त संख्या के लिए जो आकृतियाँ दी गई हैं वे इस प्रकार हैं। त्रिभुज जमा वृत्त जमा आयत जमा वर्ग। इनकी वैल्यू लिखेंगे दो जमा तीन जमा पाँच जमा चार, तो हमें उत्तर प्राप्त होगा चौदह। तो यहाँ हम चौदह लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
एक जनवरी 2021 शुक्रवार को जो गृह कार्य आप करेंगे उसमें पहला गतिविधि 31 दिसंबर 2020 की रात थी और रीमा नए साल का इंतज़ार कर रही थी। वह जानती है कि आधी रात के बाद नया वर्ष 2021 होने वाला है। उसने घड़ी की ओर देखा, घड़ी में समय था, नया साल आने में कितना समय है। तो बच्चों, यहाँ पर घड़ी दी गई है, आप इसमें समय देखकर यहाँ पर लिखेंगे और कितना समय है नया साल आने में वह भी लिखेंगे। तो यहाँ पर घड़ी को ध्यान से देखने पर जो समय ज्ञात होता है वह ग्यारह बजकर चालीस मिनट। अब रात्रि का समय है तो यहाँ पीएम लिखेंगे। रात को बारह बजे नया साल लग जाएगा तो इसलिए बारह में से ग्यारह बजकर चालीस मिनट घटाएंगे, यहाँ आएगा बीस मिनट। तो नया साल आने में कितना समय है? बीस मिनट। चलिए अगली गतिविधि करते हैं। दूसरी गतिविधि, परिवार में अपने बड़ों से उनके नए साल के संकल्प के बारे में पूछें और साथ ही उनके 2020 के एक अच्छे अनुभव के बारे में पता करें। तो यह कार्य आप स्वयं अपने घर पर अपने परिवार के बड़ों से पूछकर करेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ संकल्प, पिताजी बच्चों को नहीं डांटूंगा, माताजी रोज़ाना योगा करूँगी, भैया प्रतिदिन चार घंटे पढ़ूंगा। और अनुभव के बारे में, पिताजी लॉकडाउन के समय परिवार के साथ ढेर सारा समय बिताया, माताजी योगा करना सीखा, भैया घर पर नियमित रूप से पढ़ने की आदत विकसित हुई। अब एक आदत के बारे में सोचें और लिखें जिसे आप 2021 में अपने या आस पड़ोस में बदलना चाहते हैं। तो यहाँ पर कोई भी ऐसी आदत जिसे आप बदलना चाहते हैं लिखेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, मैं अपने आस पड़ोस में लोगों को जागरूक कर पानी के दुरुपयोग करने की आदत को बदलना चाहूँगा। तीसरी गतिविधि करेंगे, संख्याएं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात को इस प्रकार व्यवस्थित करें कि प्रत्येक सीधी रेखा पर आए तीनों गोलों का कुल जोड़ एक समान आए। तो हमें इन संख्याओं को इन गोलों पर इस प्रकार व्यवस्थित करना है कि एक सीधी रेखा पर आए तीन गोलों का कुल जोड़ एक समान आए। तो इसे हल करने के लिए हम किसी भी एक कोने पर शुरुआत की संख्या जो कि एक है लिखेंगे और दूसरे कोने में आखिरी संख्या जो कि सात है लिखेंगे। अब आप देखेंगे एक और सात का कुल जोड़ हो जाएगा आठ।
इसी प्रकार एक तरफ छः लिखेंगे और दूसरी तरफ दो, छः और दो आठ हो जाएगा। फिर एक तरफ पाँच लिखेंगे और दूसरी तरफ तीन, तो आठ हो जाएगा। अब बीच में जो संख्या लिखी जाएगी वह होगी चार। चलिए आगे बढ़ते हैं। पाँच जनवरी 2021 मंगलवार को आप जो गृह कार्य हल करेंगे उसमें गतिविधि एक, निम्न ग्रिड में प्रत्येक वर्ग एक वर्ग सेंटीमीटर का है, क्षेत्रफल और परिधि ज्ञात करें। बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक वर्ग एक सेंटीमीटर का है और ये जो आकृति बनी है यह आयत की आकृति बनी है। तो आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए क्या फार्मूला होता है? वेरी गुड, आपको अभी तक याद है, बहुत अच्छी बात है। लंबाई गुणा चौड़ाई, तो यहाँ पर लंबाई कितनी है, चलिए हम लंबाई देखते हैं। एक वर्ग एक वर्ग सेंटीमीटर का है, तो चलिए कितने वर्ग हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, तो दस हो गई लंबाई। अब इसकी चौड़ाई गिनते हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच हो गई चौड़ाई। तो दस गुणा पाँच बराबर पचास, तो क्षेत्रफल कितना हो गया, दस गुणा पाँच बराबर पचास वर्ग सेंटीमीटर। चलिए परिधि ज्ञात करते हैं। परिधि ज्ञात करने के लिए क्या फॉर्मूला होता है, दो गुणा लंबाई जमा चौड़ाई। तो दो गुणा लंबाई कितनी थी, दस, और जमा चौड़ाई कितनी थी, पाँच। तो दो गुणा दस जमा पाँच, तो ये हो जाएगा दो गुणा पंद्रह बराबर तीस, तो परिधि हो जाएगी तीस सेंटीमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि दो, नीचे ग्रिड में दी गई क्रियाओं को अपने लिए चुनें और देखें कि आप कितनी पंक्तियों की चारों क्रियाएं कर सकते हैं। बच्चों, यहाँ ग्रिड में कुछ क्रियाएं दी गई हैं, हर पंक्ति में चार क्रियाएं हैं। तो यहाँ आपको देखना है कि आप कितनी पंक्तियों की चारों क्रियाएं कर सकते हैं। मान लीजिए ये लाइन पूरी पहली पंक्ति हो गई और ये वाली दूसरी पंक्ति, यह तीसरी पंक्ति और ये चौथी पंक्ति। चलिए पहली पंक्ति पढ़ते हैं। हिंदी पुस्तक से एक पाठ पढ़ना। अप दूसरी क्रिया है अपने परिवार का एक चित्र बनाना। तीसरी, किसी जानवर की मदद करना। चौथी, तीस सेकंड में चालीस बार कूदना। यदि आप चारों क्रियाएं कर सकते हैं तो आप चारों पर सही का निशान लगाएंगे। इसका मतलब आप एक पंक्ति की चारों क्रियाएं कर सकते हैं। फिर दूसरी पंक्ति की क्रियाएं देखेंगे। गुब्बारा फुलाकर उसके साथ गुब्बारा टेनिस घर के अंदर खेलना। गुब्बारे में हवा भर के सभी खेलते हैं ना हाथ से मारकर, तो इसी तरह से जैसे टेनिस खेलते हैं ये क्रियाएं भी आप कर सकते हैं। घर के किसी बड़े से गणित के सवाल लेकर हल करना, ये क्रिया भी आप कर सकते हैं। किसी को खुश करना, आप किसी को खुश करने के लिए हंसा सकते हैं, जोक सुना सकते हैं, कोई भी ऐसी एक्टिविटी कर सकते हैं जिससे दूसरा कोई खुश हो जाए। फिर एक फल खाना, यह भी आप कर सकते हैं। तो इसका मतलब दूसरी पंक्ति की भी आप सभी क्रियाएं कर सकते हैं।
फिर इसी प्रकार तीसरी पंक्ति की क्रियाएं देखेंगे। तीन दिनों के लिए कोई भी तीन जिम्मेदारी लेना। आप अपने घर परिवार में कोई भी तीन जिम्मेदारी तीन दिनों के लिए ले सकते हैं, जैसे प्रतिदिन बाजार से दूध लाना, घर में मम्मी की मदद करना, शाम को पापा आए तो उन्हें पानी देना, या अन्य कोई भी तीन कार्यों की जिम्मेदारी आप ले सकते हैं। उसके बाद दूसरी क्रिया है भोजन को बर्बाद किए बिना हर बार अपनी भोजन की थाली को ख़त्म करना। तो यह भी बड़ी आसान सी क्रिया है, कोई भी बच्चा कर सकता है। फिर गैस की मदद के बिना बनाए जा सकने वाले तीन व्यंजनों की जानकारी होना। तो यहाँ पर आपको ऐसे तीन व्यंजनों की जानकारी प्राप्त करनी है जो बिना गैस के बनाए जा सकते हैं। उसके बाद चौथी क्रिया है सहानुभूतिपूर्ण शब्दों का उपयोग करना, क्षमा करें, धन्यवाद, प्लीज़, कृपया इत्यादि। तो अगर ये चारों क्रियाएं आप कर सकते हैं तो तीसरी पंक्ति की भी आपकी सारी क्रियाएं हो जाएंगी। चौथी पंक्ति की क्रियाएं हैं किसी को धन्यवाद देना, कोई काम आपके लिए करता है तो आप बोलते हैं ना धन्यवाद, thank you. अपने कपड़ों की अलमारी को व्यवस्थित करना। तीसरी क्रिया है पौधों को पानी देना। और चौथी क्रिया तीन मिनट के लिए प्राणायाम करना। तो हमने चारों पंक्तियों की सभी क्रियाएं पढ़ ली हैं। अब आपको देखना है कि आप कितनी पंक्तियों की सभी क्रियाएं कर सकते हैं। जैसे मैं चारों पंक्तियों की चारों क्रियाओं को कर सकता हूं, तो मैं यहाँ लिखूंगा चारों पंक्तियों की चारों क्रियाएं कर सकता हूं। अब यहाँ जैसे लिखा है आप कितनी पंक्तियों को पूरा करने में सक्षम हैं, तो मैं यहाँ उसका उत्तर लिखूंगा चारों पंक्तियों को। तो बच्चों आप भी उत्तर अपने अनुसार लिखेंगे कि आप कितनी पंक्तियों की कितनी क्रियाएं कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि तीन, आपको पांच वर्ग बनाने के लिए कितनी न्यूनतम माचिस की तीलियों की आवश्यकता होगी। संकेत, अब यहाँ पर संकेत भी दिया गया है और कहा गया है कि पांच वर्ग बनाने के लिए न्यूनतम कितनी माचिस की तीलियों की आवश्यकता होगी। तो चलिए देखते हैं यहाँ संकेत में क्या दिया हुआ है। पांच वर्ग बने हुए हैं, गिनते हैं इनको, कितनी माचिस की तीलियों की आवश्यकता हो सकती है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, यहाँ से ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। तो कितनी माचिस की तीलियों की आवश्यकता होगी? सोलह। तो यहाँ हम सोलह माचिस की तीलियों की आवश्यकता होगी लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आठ जनवरी 2021 शुक्रवार को आप जो गृह कार्य हल करेंगे उसमें गतिविधि एक, एक संतुलित आहार में भोजन के सभी घटक पर्याप्त मात्रा में शामिल होते हैं और यह भिन्न लोगों के लिए अलग होता है। यहाँ बढ़ते बच्चों के लिए संतुलित आहार के लिए पाई चार्ट दिया गया है।
तो बच्चों, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक पाई चार्ट दिया हुआ है और उसमें सामने अलग-अलग रंगों से फल और सब्जियाँ, अनाज व खाद्यान्न, वसा व चीनी, अंडे व दालें, दुग्ध उत्पाद इत्यादि अलग-अलग मात्रा में दिखाए गए हैं। अब नीचे प्रश्न पूछा गया है, उपरोक्त आहार को मात्रा की आवश्यकता के अनुसार बढ़ते क्रम में व्यवस्थित करें। तो हमें यहाँ भोजन के ये सभी घटक हमारे संतुलित आहार में कितनी कितनी मात्रा में होने चाहिए, उन्हें बढ़ते क्रम में लगाना है। तो चलिए पहला हम लिखेंगे वसा व चीनी। यहाँ आप देख सकते हैं ये जो हिस्सा है वसा व चीनी का है, इसको हम एक नंबर डाल देंगे। दूसरा दुग्ध उत्पाद, यहाँ पर हम दो नंबर लिखेंगे। तीसरा अंडे व दाल, यहाँ हम देख सकते हैं जो ग्रीन हिस्सा है, हरा हिस्सा है, ये अंडे और दाल के लिए है, तो तीसरे नंबर पर ये हो जाएगा। और चौथे नंबर पर होगा अनाज व खाद्यान्न, तो ये संतरी रंग का जो हिस्सा है ये चौथे नंबर पर आ जाएगा। और पाँचवें नंबर पर जो सबसे अधिक मात्रा में हमें लेना है वह है फल और सब्जियाँ, तो यहाँ हम पाँच नंबर डाल देंगे। तो एक नंबर वाला जो है सबसे कम मात्रा में, फिर दो नंबर उससे ज़्यादा मात्रा में, तीन नंबर उससे अधिक, चार नंबर उससे अधिक और पाँचवें नंबर पर जो है वह सबसे अधिक मात्रा में हमें लेना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि दो, पर्याप्त मात्रा में भोजन के सभी अवयवों के साथ अपने लिए दोपहर के भोजन की थाली को चित्र द्वारा प्रदर्शित करें। तो बच्चों, इसमें आप एक थाली का चित्र बना सकते हैं और उसमें आप दोपहर के भोजन में जो भोजन के सभी अवयव हैं उनके साथ अपने भोजन का चित्र यहाँ पर बना सकते हैं। तो उस थाली में आपको जो जो भोजन आप खाते हैं उसका चित्र बनाना है। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर भोजन के सभी अवयवों के साथ दोपहर के भोजन की थाली का चित्र बना दिया है, जिसे देखकर आप आसानी से चित्र बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि तीन, हल करें। प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा? ये जो चिन्ह होता है इसे प्रश्नवाचक चिन्ह कहते हैं, क्वेश्चन मार्क कहते हैं। तो जहाँ जहाँ पर यह चिन्ह है उसके स्थान पर क्या आएगा वह हमें यहाँ लिखना है। पहला आप यहाँ देखेंगे नौ गुणा छः बराबर तो कितना होता है चौवन, तो यहाँ चौवन लिख देंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि चौवन में क्या जमा करें कि अस्सी आए, तो इसके लिए अस्सी में से चौवन को घटा देंगे तो छब्बीस आएगा, यहाँ छब्बीस लिखेंगे। अब दो को किससे गुणा करें कि छब्बीस आ जाए, तो यहाँ छब्बीस को दो से भाग देंगे तो तेरह उत्तर आएगा, यहाँ तेरह लिखेंगे। अब इधर देखेंगे आप कि पाँच को किससे गुणा करें कि साठ आ जाए, तो यहाँ हम साठ को पाँच से भाग देंगे तो बारह आएगा, यहाँ बारह लिखेंगे। अब यहाँ देख सकते हैं कि बीस को किससे गुणा करें कि साठ आ जाए, तो यहाँ हम साठ को बीस से भाग देंगे तो तीन आ जाएगा, यहाँ तीन लिखेंगे। अब यहाँ देख सकते हैं कि ऊपर बारह है और गुणा यहाँ नीचे बीस, तो बारह गुणा बीस हो जाएगा दो सौ चालीस, तो यहाँ दो सौ चालीस लिखेंगे। अब अस्सी को किससे गुणा करें कि दो सौ चालीस आ जाए, तो इसके लिए हम दो सौ चालीस को अस्सी से भाग देंगे तो आएगा तीन, तो यहाँ तीन लिखेंगे। आपकी सुविधा के लिए मैंने इन्हें हल करके सभी खाली स्थान को भर दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दिनांक 13 जनवरी 2021 बुधवार को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें गतिविधि एक, अपनी ऑनलाइन कक्षाओं में सीखे गए पैटर्न डिज़ाइन का उपयोग करके अपने माता-पिता के लिए धन्यवाद कार्ड बनाएं। तो बच्चों, आपको विभिन्न तरह के पैटर्न का प्रयोग करते हुए एक ग्रीटिंग कार्ड बनाना है अपने माता-पिता के लिए और उस पर लिखना है thank you mom and dad, धन्यवाद मम्मी पापा, या फिर आप लिख सकते हैं thank you mummy papa. आपको उस पर तरह तरह के पैटर्न जो भी आपने सीखे हैं वो बनाने हैं। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर कुछ चित्र लगा दिए हैं जिन्हें देखकर आप आसानी से ग्रीटिंग कार्ड बना सकेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि दो, क्या आप कागज़ से अपनी पेंसिल को उठाए बिना चार सीधी रेखाओं के साथ नौ बिंदुओं को जोड़ सकते हैं? तो लिखेंगे हाँ, आप किसी भी लाइन पर दो बार नहीं जा सकते। तो यहाँ पर आपको पेंसिल को उठाए बिना केवल चार सीधी रेखाओं के साथ इन नौ बिंदुओं को जोड़ना है। आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पर एक वीडियो बनाई है जिसे देखकर आप इन नौ बिंदुओं को चार सीधी रेखाओं से जोड़ना आसानी से सीख जाएंगे और ज़िंदगी भर नहीं भूलेंगे। तो चलिए वीडियो देखते हैं। चलिए नौ बिंदुओं को बिना पेंसिल उठाए चार सीधी रेखाओं से जोड़ना सीखें।
वीडियो देखने के बाद चलिए आगे बढ़ते हैं। गतिविधि तीन, निम्नलिखित चार्ट के अनुसार स्वयं को स्कोर करें। आप यहाँ देख सकते हैं कि एक तालिका दी गई है जिसमें स्कोर एक, दो, तीन, बारंबारता कभी नहीं के लिए एक, कभी-कभी के लिए दो, हमेशा के लिए तीन। तारे भी एक है तो एक देना है, दो है तो दो देने हैं, तीन है तो तीन देने हैं। अब आप नीचे दी गई क्रियाओं को पढ़ेंगे और स्वयं को स्कोर देंगे। आपकी सुविधा के लिए मैंने स्वयं को कुछ स्कोर देने की कोशिश की है, जैसे पहली क्रिया चीज़ों को व्यर्थ ना करना, तो इसमें मैंने स्वयं को स्कोर दिया है तीन, हमेशा। दूसरा आत्म संयम, तो इसमें भी मैंने अपने आप को स्कोर दिया है तीन, हमेशा। तीसरा दूसरों के प्रति सहानुभूति, तो इसमें स्कोर दिया है तीन, हमेशा। अगर आप कभी-कभी सहानुभूति दिखाते हैं तो दो स्कोर देंगे और कभी नहीं दिखाते तो एक स्कोर देंगे। चौथा पढ़ाई व खेल में संतुलन, तो इसमें स्कोर दिया है मैंने स्वयं को एक, कभी नहीं। मैं पढ़ाई और खेल में संतुलन नहीं कर पाता, इसलिए मैंने अपने आप को एक स्कोर दिया है। पांचवा जिम्मेदारी लेना, इसमें मैंने स्वयं को तीन स्कोर दिया है। छठा दूसरों को खुश रखना, तो इसमें मैंने स्वयं को स्कोर दिया है दो। सातवां प्रकृति के लिए प्रेम, तो इसमें मैंने स्वयं को स्कोर दिया है तीन, हमेशा प्रकृति के लिए प्रेम दिखाता हूँ। आठवां पानी बचाओ, इसके लिए तीन स्कोर दिया है, हमेशा पानी बचाने का प्रयास करता हूँ। नौवां प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल ना करना, हमेशा मैं प्लास्टिक बैग का इस्तेमाल नहीं करता हूँ हमेशा, तो तीन स्कोर दिया है। दसवां जानवरों के लिए सहानुभूति, हमेशा मैं जानवरों के प्रति हमेशा सहानुभूति दिखाता हूँ। चलिए अब अपना स्कोर काउंट करता हूँ।
तो आप देखते हैं, पहले क्रिया में तीन स्कोर था, दूसरी क्रिया में तीन स्कोर, तीसरी क्रिया में तीन स्कोर, चौथी में एक, पांचवी क्रिया में तीन स्कोर, छठी क्रिया में दो स्कोर, सातवीं क्रिया में तीन स्कोर, आठवीं क्रिया में तीन स्कोर, नौवीं क्रिया में तीन स्कोर, दसवीं क्रिया में तीन स्कोर। अब इनको कुल जोड़ेंगे तो मेरा कुल स्कोर हुआ सत्ताईस। तो आपने कितने तारे एकत्रित किए? सत्ताईस तारे। तो, तो बच्चों, आपका शीतकालीन अवकाश गृह कार्य यहाँ पूरा होता है। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.